तो फ्रेंस आपने TRP वर्ड कही न कही सुना या देखा जरूर होगा तो चलिए आज आपको बताता हूँ TRP का full form क्या होता है TRP का full form होता है Television Rating Point फ्रेंस ये एक measurement होता है जो television, programs और channels की popularity और viewership को quantify करता है यानि आपका चैनल कितना popular है या कितने लोगों न देखा है ये TRP बताता है TRP दोस्तों एक agency होती है TRP का इस्तमाल television industry में होता है प्रेंस किसी show या channel को कितने views आए हैं या किस तों लोगों ने देखा है या वो channel कितना famous है TRP के पास इसका data होता है यानि TRP ये सब measurement करती है हिसाब किताब रखती है जिससे advertiser और broadcaster को पता चले कि कौन से show या channel audience के बीच में popular है जिससे उनका advertising strategy और content planning optimize किया जा सकता है friends मान लीजिए आपका कोई channel बहुत ज़्यदा famous है तो जो advertiser होता है वो आपके channel में आएगा अपना product sale करेगा जिससे ज़्यादा लोग देखेंगे और उस product की ज़्यादा sale होगी friends आशा करता हूँ आप TRP का मतलब समझ गयोंगे ऐसे ही और जानकारी के लिए आप हमारी channel में visit भी कर सकते हैं धन्यवाद